दोस्तों, आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो ख्वाब तो आईएएस बनने का देखते हैं, ख्वाब तो यूपीएससी क्रैक करने का देखते हैं, वो ख्वाब देखते हैं कि वो एक सरकारी नौकरी का एग्ज़ाम जल्दी से क्वालिफाई कर लें, लेकिन ना चाहते हुए भी पता नहीं क्यों वो पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। देखिए, डेली बेसिस पर बच्चे मुझसे मैसेज करते हैं कि सर हम चाहते तो हैं कि हम बहुत अच्छे से पढ़ाई करें, लेकिन हम पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। तो सर इसके पीछे का रीज़न क्या हो सकता है? तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूँ जिसको बहुत सारे ऐसे लोगों ने बताया है जो ऑलरेडी कई गवर्नमेंट एग्ज़ाम क्वालिफाई कर चुके हैं या फिर वो यूपीएससी का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर चुके हैं। तो एक चीज़ मैंने कॉमन पाई है जिन सभी बच्चों में, वो कॉमन चीज़ मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ है कि जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ उसे आप कितने शिद्दत से फॉलो करते हैं उसी चीज़ पर डिपेंड करती है कि आपको हमारी बातों से मोटिवेशन मिला या नहीं मिला। दोस्तों देखो, एक कॉमन सी चीज़ बताते हैं, जब हम सोकर उठते हैं, हम पूरे दिन के अंदर में सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट कब करते हैं? हम सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं जब हम सोकर उठते हैं या जब हम सोने को जा रहे होते हैं। जब हम सोकर उठते हैं तो बहुत देर तक, कई घंटों तक कई लोग ये नहीं जान पाते हैं कि एक्चुअल में हमको आज दिन की शुरुआत कैसे करनी है, आज हमको क्या करना है। वो क्या करते हैं कि वो मोबाइल पर टाइम वेस्ट करते हैं, मोबाइल पर इधर उधर के फालतू के वीडियोस देखते हैं, या फिर चलो कोई एजुकेशनल वीडियो भी देख रहे हो, लेकिन अगर आप किसी बिना शेड्यूल के, बिना प्ला-, प्लानिंग के देख रहे हो तो भी वो किसी काम का नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमारे साथ में प्रॉब्लम क्या होती है कि हम बड़े लक्ष्य तो बना लेते हैं लेकिन हम छोटे-छोटे लक्ष्य नहीं बनाते हैं। यही सबसे बड़ी हमारी कमी है। और जब तक आप जब तक आप छोटे-छोटे लक्ष्य लाइफ में नहीं बनाएंगे, आपको हमेशा कंफ्यूजन रहेगा। आप पढ़ाई तो करेंगे लेकिन आप अपनी पढ़ाई से खुद खुश नहीं होंगे। डेली शाम को आपके मन में विचार आएगा कि यार पढ़ाई तो मैंने करी है लेकिन आज की पढ़ाई में मज़ा नहीं आया। जब तक निचोड़ ना निकले पूरे दिन का, तब तक पढ़ने में मज़ा नहीं आता है। तो यहाँ पर दोस्तों एक कॉमन सी चीज़ ये मैं आपको बताने वाला हूँ कि कई I S P C S के जब मैंने इंटरव्यूज़ देखे तो उनमें से एक कॉमन सी चीज़ क्या निकल कर आती है कि हमें लाइफ में छोटे-छोटे गोल्स ज़रूर बनाने चाहिए। जैसे कि आज के पूरे दिन का एक छोटा सा गोल बनना चाहिए। हम ये गोल तो बना लेते हैं कि सर आगे चलकर हमको एग्ज़ाम, एग्ज़ाम क्रैक करना है या फिर हमको आई ए एस बनना है, पी सी एस बनना है, ये हमारा लॉन्ग टर्म का प्लान हो गया। लेकिन इस लॉन्ग टर्म का प्लान जो है ये आपको डेली बेसिस पर मोटिवेशन नहीं दे सकता। आज आपका दिन कैसा रहेगा ये डिपेंड करता है कि आज आपने अपने लिए क्या प्लानिंग करी है और उसको अचीव करने के लिए आप कितना एफर्ट्स लगा रहे हैं। तो सबसे ज़रूरी बात हो गई कि डेली बेसिस पर छोटे-छोटे प्लान बनाओ। जब आप रात को सोने जाते हो तो आपके मन में ये चलना चाहिए कि कल मैं जब सुबह उठूँगा तो मुझे कौन सा सब्जेक्ट सबसे पहले पढ़ना है। जब मैं सुबह उठूंगा तो मुझे ब्रश करना, फ्रेश होना, नहाने के बाद कितने बजे जल्दी से पढ़ने बैठ जाना है। जब आपकी मन में ये चीज़ पता होगी तो जैसे ही आपकी आँख खुलेगी मॉर्निंग में, आप फालतू के वीडियोस देखकर टाइम वेस्ट नहीं करोगे और आप जल्दी से अपना नहाना धोना ये सब करके पढ़ने बैठ जाओगे। जब आपको पता होगा तभी आप ये ऐसा कर पाओगे। और अगर आपने एक छोटा सा लक्ष्य बना रखा है कि चलो भाई आज के दिन में मैं हिस्ट्री पढ़ूंगा, ज्योग्राफी पढ़ूंगा या फिर मैं एक मॉक टेस्ट लगाऊंगा, तो आपको पूरे दिन का शेड्यूल पता है कि मुझे सुबह नौ बजे से लेकर रात के नौ बजे तक हम मुझे इस तरीके से ये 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 चीज़ें पढ़नी है। जब आप जब आपको शेड्यूल पता होगा तो फटाफट से फटाफट से आप चीज़ों को पढ़ते जाओगे। ये तरीका होता है। छोटा छोटे गोल बनाओ, एक दिन का गोल बनाओ, फिर उसके बाद में दोपहर सुबह से लेकर बारह बजे तक का एक गोल अलग से बनाऊं, शाम को दो बजे से लेकर रात के दस बजे का शेड्यूल अलग बनाऊं, फिर और छोटे गोल, मतलब बारह बजे से पहले दो सुबह नौ बजे से बारह बजे जो आप पढ़ाई करोगे उसमें आपको क्या पढ़ना है उसका एक गोल अलग बनाऊं। तो सही मायने में अगर आप अपने आप को चौबीस घंटे मोटिवेट रखना चाहते हैं, अगर आप अपने लाइफ के एक एक समय को मोटिवेट रखना चाहते हैं, तो जितना छोटा गोल हो सके उतना छोटा गोल बनाओ। जैसे राइट now जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस समय आप अगले आने वाले एक घंटे का गोल बना लो कि चलो यार अगले एक घंटे में मैं कहीं भी उठकर नहीं जाऊंगा और इस एक घंटे में मैं हिस्ट्री के दो चैप्टर मुझे कंप्लीट करने हैं, तब आप उसको और शिद्दत से कर पाओगे। और जब आप मन में यही नहीं सोच के बैठे हो कि मुझे करना क्या है तो कैसे आप कर पाओगे? क्योंकि बहुत सारे बच्चे तो ऐसे हैं वो गोल तो बना रखे हैं लेकिन उन्होंने लॉन्ग टर्म के गोल बना रखे हैं जो आपको डेली बेसिस पर मोटिवेट नहीं कर सकते। अगर आप डेली बेसिस पर मोटिवेट होना चाहते हैं तो आपको छोटे-छोटे गोल्स बनाने पड़ेंगे। अगर आपको मेरी ये बात समझ में आती है तो ईमानदारी से पढ़ना शुरू कर दीजिए, टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करिए, क्योंकि ये गोल्डन टाइम आपके पास में लाइफ में दोबारा नहीं आने वाला है। अदरवाइज़ आपको प्राइवेट सेक्टर में एक छोटी नौकरी करनी पड़ेगी और ज़िंदगी भर अपने आप को ये कोसते रहोगे कि मेरे पास में मेरे हालात बदलने के लिए कुछ भी ऑप्शंस नहीं बचा है। इस वजह से ये जो मौका मिला है इसको यूटिलाइज़ करो, पैसा कमाओ, अच्छी जॉब लो और जीवन में सक्सेसफुल बनो।